शोभा यात्रा के दौरान नूंह शहर से सटे खेड़ला गाँव के पास जहाँ हिंसा हुई थी, उस गाँव के सरपंच का बयान सामने आया है। खेड़ला गाँव के सरपंच रफीक हथौड़ी ने कहा है कि जिस दिन शोभा यात्रा निकल रही थी, उस दिन वह किसी काम से दिल्ली गए हुए थे, लेकिन जब अगले दिन वापस आए तो उन्होंने सुना कि दोनों तरफ से सोशल मीडिया पर कमेंट किए जा रहे हैं, जिसकी वजह से ये मामला तूल पकड़ गया। वहीं आपको बता दें कि समाज सेवियों ने सरपंच और मेवात बार एसोसिएशन ने डीसीएसपी से डीसी कैंपस में मुलाकात की है। उन्होंने कहा कि इलाके के मौजूद लोगों ने दोनों अधिकारियों से कहा है कि अगर उनके पास दंगाइयों की सीसीटीवी फुटेज हैं या कोई अन्य सबूत हैं तो उन्हें ऐसे संदिग्ध लोगों के नाम दिए जाएँ, वह स्वयं आगे आकर उन्हें पकड़वाने की कोशिश करेंगे। उन्होंने कहा है कि हमारे बुजुर्गों ने इस इलाके में हमें भाईचारे के बारे में मिसाल दी थी, इस भाईचारे को किसी भी कीमत पर भी टूटने नहीं दिया जाएगा। फरीदाबाद के बिट्टू बजरंगी के बयान ने भी आग में घी डालने का काम किया, जिसकी वजह से इतना बड़ा बवाल हो गया। रफीक हथौड़ी सरपंच ने पत्रकारों से बातचीत के दौरान कहा कि दंगाइयों में दोनों तरफ से बाहर के लोग थे, जो दंगा करने के बाद यहां से फरार हो गए और अब स्थानीय लोगों को परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। पुलिस लोगों को गिरफ्तार कर रही है और लोगों में पुलिस की गिरफ्तारी की वजह से खौफ है। गाँव के लोगों को रात्रि के समय जंगल में या फिर पहाड़ों में रहना पड़ रहा है। प्रतिनिधिमंडल ने अधिकारियों को भरोसा दिलाया है कि सरपंच सरकार और प्रशासन का हिस्सा है, इसलिए हर सूरत में सरकार और प्रशासन की इस मामले में मदद की जाएगी। दोनों अधिकारियों ने सरपंच एसोसिएशन तथा जिला बार एसोसिएशन को भरोसा दिलाया है कि नाजायज को गिरफ्तार नहीं किया जाएगा।
उस दिन दिल्ली था, मुझे इस बात के बारे में फ़ोन पे पता चला कि इस तरीके के मामलात हो गए हैं गाँव के अंदर, शहर के अंदर। तो मैंने फ़ोन पे संज्ञान लेने की कोशिश की, बाकी बात नहीं हो पाई किसी से मेरी। मैं नेक्स्ट डे जब यहाँ पे आया तो मुझे पता चला, तो सारा मैंने जानकारी ली, बाकी पता चला कि उसमें दोनों तरफ से कुछ कमेंट हुए थे सोशल मीडिया के माध्यम से, इस वजह से ये हालात पैदा हुए। तो इतने मामले की मुझे मालूम है। निश्चित तौर पे हम आला अधिकारियों से हमने वादा किया है कि अगर सीसीटीवी कैमरे कैमरा के अंदर या लाइव के अंदर या वीडियो कवरेज के अंदर कहीं भी अगर मेरे गांव का, मैं अपने गांव की बात करता हूं, अगर मेरे गांव का कोई व्यक्ति उसमें लिप्त पाया जाता है तो निश्चित तौर पर मैं प्रशासन की मदद करने का काम करूंगा, क्योंकि सदियों पुराने भाईचारे को, गंगा जमनी तहजीब के इस संगम को किसी भी कीमत पर हम बिगाड़ना नहीं चाहेंगे। सदियों से चला आ रहा है और हमारे बुजुर्ग हमारे लिए इस भाईचारे की मिसाल देके गए थे, तो हम कोशिश करें कि हम इसको और सजाने का काम करें और आगे इस भाईचारे को और मजबूत करने का काम करें।
दरअसल कोई बिट्टू बजरंगी नाम का व्यक्ति है, वो सोशल मीडिया के माध्यम से कहता है कि तुम्हारा दामाद आ रहा है, तुम माला तैयार रखना। इधर से इन लोगों ने उसके लिए कोई कमेंट किया है। दोनों तरफ से कमेंटबाजी सोशल मीडिया के माध्यम से हुई है। जब शोभा यात्रा यहाँ से निकल रही थी तो बताने वाले लोग बताते हैं कि उन्होंने हथियार लहराने का काम किया, इधर से इन लोगों ने गिड़ पत्थर चलाने का काम किया। तो इस तरीके के मामलात की वजह से ये मामला जो है कि बढ़ता गया है, जो कि सोशल मीडिया के माध्यम से दो दिन पहले से ही ये कमेंट चल रहे थे। बाकी प्रशासन की भी तकरीबन संज्ञान में था यह मामला। बाकी हम तो जिले की सरपंच एसोसिएशन के नाते आपको विश्वास दिलाते हैं, आपके चैनल के माध्यम से विश्वास दिलाते हैं। प्रशासन को जहां जिला सरपंच एसोसिएशन की जरूरत पड़ेगी, जिले के तमाम सरपंच प्रशासन के साथ खड़े हैं, सरकार के साथ खड़े हैं कि सरपंच भी सरकार का एक पार्ट होता है और निश्चित तौर पर सरपंच की जिम्मेदारी है कि गांव के अंदर कोई भी अव्यवस्था ना फैले। व्यवस्था बनाने के लिए सरपंच हर तरीके से सरकार के और प्रशासन के साथ खड़े हुए हैं।
कितने सरपंच?
निश्चित तौर पर आज इलाके के जिम्मेदारान और बार के एसोसिएशन के सारे पदाधिकारी और सरपंच एसोसिएशन, जिले की सरपंच एसोसिएशन मिली थी। तकरीबन तकरीबन सौ से सवा सौ आदमी थे, सारे तीनों संगठनों को मिला करके, और सबने एसपी साहब से बात की। एसपी साहब ने विश्वास दिलाया किसी भी नाजायज के साथ में बिल्कुल कोई भी किसी तरीके का मामला नहीं होगा, जो जायज है वो किया जाएगा, नाजायज के साथ किसी के साथ भी किसी को परेशान नहीं किया जाएगा।